नमस्कार दोस्तू स्वागत है आपका हमारी चैनल सरल घरेलू नुस्के में दोस्तू आज की इस वीडियो में मैं आपको पेट में मरोड और पानी की तरह पतले दस्त से छुटकारा पानी का एक बहुत ही आसान सा रामबान घरेलू इलाज बताने जा रहा हूँ दोस्तू पेट में मरोड और पतला दस्त बहुत ही कस्टदाई होता है इस समस्या का अगर तुरंत इलाज ना किया जाए तो ये खूनी आउं में बदल जाता है यानि की मल के साथ खून आने लगता है अगर आप इस समस्या का इलाज नहीं करेंगे तो वैसे ये कोई बहुत बड़ी गंभीर समस्या नहीं है लेकिन मौसम के चेंज होने पर ठंडी से गर्मी का मौसम आने पर और गर्मी से ठंड का मौसम आने पर ये समस्या अकसर लोगों को हो जाती है या फिर अगर आप गंदे हातों से कुछ खा लेते हैं या गंदा पानी पी लेते हैं तो भी प चम्मच नीबू का रस यहां पे मैंने एक बड़ा चम्मच नीबू का रस ले लिया है इसमें दोस्तों आपको एक और चीज मिलानी है और वो है चीनी यहां दोस्तों लगभग एक बड़ा चम्मच आपको चीनी भी इसमें मिला लेना है और उसे अच्छी तरीके से इस नीब तो यहां पी मैं पहले एक चमच चीनी मिला लेता हूँ, दोस्तों मैं आपको बदा दूँ कि चीनी को मैंने बारीक पीश लिया है, आप भी पीश सकते हैं, जिससे चीनी बहुत ही आसानी से इस नीबू के रसमे घुलेगी, तो इस तरह से मैं पहले एक चमच इसको डाल लेत और घुलने की कोसिस करेंगे, तो बहुत देर लगेगी उसको घुलने में, इसलिए मैंने चीनी को पारीक पहले पीश लिया है, उसके बाद इसे घुल दिया है, आप देख सकते हैं, इस तरह से आपको चीनी को एक बड़े चमच नीबू के रसमें घुल लेना है, एक बड हो रहा है, पतला दस्थ हो रहा है, तो आप इस नुष्खे को तयार कीजिए और इसे पी लीजिए, ध्यान रखिएगा कि इसको पीने के बाद लगभग आधे से एक घंटे तक आपको पानी नहीं पीना है, ऐसा करते ही आप देखेंगे कि पेट में मरोड बिलकुल समाप् हो जाएगा, इसके साथ ही पतला दस्थ भी रुख जाएगा, जब भी कभी आपको पेट में मरोड होने लगे, पतला दस्थ होने लगे, तो इस नुष्खे को तयार कर लीजिए और इसे पी लीजिए, इस नुष्खे का प्रयोग आप दिन में 3-4 टाइम भी कर सकते हैं, और ध्यान रखिएगा कि ऊपर से पानी आदे घंटे तक बिलकुल भी मत पीजिएगा, यह बहुत ही कारगर नुस्का है, आप इस नुस्के का प्रियोग ज़रूर कीजिए, चली दोस्तों वीडियो के अंत में अब मैं आपको आज की टिप्स भी बता देता हूं, टिप्स मे और एक चम्मच नीबू का रस डाल कर दिन में 3-4 बार पीने से भी पेट में मरोड, एंठन और पतले दस्त से छुटकारा मिल जाता है, दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक को शेर कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को भी स सब्सक्राइब कीजिए, मैं मिलता हूँ आप से कर शाम एक और ने वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार